वो इकतीस साल की थी। अपने जीवन के शायद ज़्यादातर समय उसने सिर्फ पढ़ाई में निकाला होगा। वो पीजी कर रही थी मेडिसिन में, डॉक्टर थी, एक सक्सेसफुल डॉक्टर। जो भी बच्चा डॉक्टर बनना चाहता है या जो भी डॉक्टर्स होते हैं वो ये जानते हैं कि उन्हें पहले इलेवन ट्वेल्थ में बायो लेनी पड़ती है, तब मेहनत करनी पड़ती है, फिर एग्जाम क्रैक करना पड़ता है, फिर एमबीबीएस करनी पड़ती है, उसके बाद स्पेशलाइजेशन करनी पड़ती है जो कि पीजी होती है, पोस्ट ग्रेजुएशन उसमें होती है। पेरेंट्स ने भी ये सोचा होगा कि बच्चा सेफ है, वाइट कोट जॉब है, डॉक्टर है, दुनिया के लिए भगवान है। अपनी नाइट ड्यूटी वो कर रही थी एंड ये थॉट उसके मन में आया भी नहीं होगा कि यहाँ पे क्या ही हो सकता है। मतलब एक शख्स वहाँ पे जाता है जिसके बारे में ये चीज़ें हैं कि वो उससे पहले, वहाँ जाने से पहले शायद रेड लाइट एरिया भी गया था। काफ़ी काफ़ी न्यूज़ हाउसेज ने इस चीज़ की पुष्टि करी है। और उसके बाद वो अपनी कॉन्शियसनेस में था नहीं था, गॉड नोज, उसने इस तरीके का जघन्य अपराध किया कि सच में इंसानियत शर्मसार हो गई। अभी भी अगर हम ये उम्मीद कर रहे हैं कि लेफ्ट विंग वाले या कुछ पॉलिटिशियंस इसके सपोर्ट में आए या फिर गवर्नमेंट कोई स्टेप ले, एक्शन ले, गवर्नमेंट इसमें क्या करेगी? आप आप खुद सोचिए इस चीज़ को जरा, गवर्नमेंट इसमें क्या करेगी? ये चीज़ें यहाँ से शुरू नहीं हुई, चीज़ें कई सालों पहले शुरू हुई होंगी। जब उस दरिंदे ने, उस वो जो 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 शख्स है जिसने ये हरकत की है, उसकी अपब्रिंगिंग कैसी हुई होगी, उसने बचपन में क्या देखा होगा, क्या सीखा होगा, क्योंकि साइकोलॉजी, मेंटालिटी एक दिन में नहीं बनती है। आप आप भी ये वीडियो देख रहे हैं, आप सोचिए, आप कभी ऐसा सोच भी सकते हैं कि किसी के साथ ऐसा कर देंगे? नहीं, कोई ऐसा सोच भी नहीं सकता। इवन कोई किसी को पसंद भी करता तो वो उससे बात करने तक जाने में डरता। लेकिन इस शख्स ने ऐसी हरकत की जिससे जब तक ये जिंदा रहेगा, शायद अगर इसके अंदर हल्की सी भी इंसानियत होगी तो ये चैन से कभी सो नहीं पाएगा। इतने सालों तक लगातार क्या दिमाग में फीड किया जाता है, इसके पीछे बहुत सारे फैक्टर्स हैं। ठीक है, अभी किसी एक मुद्दे पे, किसी एक टॉपिक पे आके इसके बारे में बोलना इसलिए मुनासिब नहीं है। आप प्रोटेस्ट कीजिए, आप कैंडल लेके जाइए। जब से प्रोटेस्ट चालू हुए उसके बाद भी कई सारे रेप्स ऑलरेडी हो चुके हैं, दर्ज हैं, केसेस बन चुके हैं, चीज़ें ऐसे नहीं रुक रही हैं। इसके पीछे सिर्फ एक फैक्टर नहीं है, समाज पूरा का पूरा मिलकर इन चीज़ों पे काम कर रहा है। मूवीज में फूहड़ता को बहुत ज़्यादा दिखाया जाता है। आप इस चीज़ को नकारिए, आप कहिए कि नहीं मूवीज से कोई फर्क नहीं पड़ता है। अपब्रिंगिंग, पेरेंट्स बच्चों को क्या सिखाते हैं, कैसे बच्चा पेरेंट्स की पकड़ से बाहर निकल जाता है, पेरेंट्स अपने अपने में लगे रहते हैं। एक नहीं, हजार नहीं, लाखों ऐसे फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से इस तरीके की किसी की मानसिकता हो जाती है कि वो एक जानवर बन जाता है। बल्कि जानवर भी उसको नहीं कहना चाहिए, क्योंकि जानवर इस तरीके का कोई काम नहीं करते हैं, सुअर भी इस तरीके का काम नहीं करते हैं। कोई भी ऐसा जानवर नहीं होता जो इस तरीके का काम करे, जो कि ऐसा जघन्य अपराध है। समाज में चेंज लाना, समाज को बदलना ये सब ना बड़ी बड़ी दकियानूसी बातें करने से पहले जरा से ये सोचिए समाज कौन है। आप जो स्क्रीन पे उस तरफ हैं आप समाज हैं, मैं जो स्क्रीन के इस तरफ हूं मैं समाज हूं। हमें अपने अंदर ही बदलाव लाने होंगे, अपने आसपास थोड़े बहुत छोटे मोटे बदलाव लाने होंगे। आसपास अगर कोई छोटी गलत चीज हो रही है तो उसके लिए शायद आवाज उठानी होगी, तब शायद बड़ी चीजों को रोका जा सकता है। आप खूब प्रोटेस्ट कीजिए, आप खूब कैंडल मार्च कीजिए, लेकिन आप भी कभी शायद किसी दुकान पे जाएं जहां पर कोई छोटा बच्चा सर्व कर रहा होगा तो आप उसको मना नहीं करेंगे, आप जाके उसके मालिक से नहीं लड़ेंगे, है ना, क्योंकि that's none of your business. लेकिन जहां पर कोई इतनी बड़ी चीज हो जाती है तो हम सब मिलके हर चीज को ब्लेम करने लग जाते हैं। देखिए, एक बात को बहुत अच्छे से समझिए कि ये जो पॉलिटिक्स है ना, ये सबसे बड़ा बिजनेस है। कोई भी सत्ता जो बनती है, कोई भी सरकार जो आती है, चाहे वो ए पार्टी की हो, बी पार्टी की हो, सी पार्टी की हो, डी पार्टी, उनका मेन काम होता है सिर्फ और सिर्फ कमाना। ठीक है, आप अपने शहर में जाके देखिएगा, जो भी आपके शहर में निगम पार्षद से लेके मेयर तक जो भी पोस्ट होंगी या सांसद होंगे या जो विधायक होंगे, उनमें से कोई भी ऐसा नहीं होगा जिनके घर का कोई भी सदस्य आपको मामूली नौकरी करता दिखे या फिर आ, अपना जीवन एक आम इंसान की तरह बिताता दिखे। सभी सिर्फ और सिर्फ कमाने के लिए बैठे हैं और कमाते हैं, और ऐसा नहीं है कि करते नहीं है, करते भी हैं। आज अगर आप देखेंगे तो भारत का रोड नेटवर्क काफी ज्यादा बड़ा हो चुका है। आज अगर आप देखेंगे तो सुविधाएं पहले से बहुत ज्यादा हैं। आज हर शख्स, आज मैं अपने घर पे अपने कमरे में बैठ के अपने विचारों को व्यक्त कर पा रहा हूं इस इंटरनेट, इस फोन, इन लाइट्स की मदद से। ऐसा नहीं है डेवलपमेंट नहीं हुआ है, लेकिन जब कोई इस तरीके की चीज होती है तो वहां पर गलती एक इंसान करता है, लेकिन वो किस समाज में जिया है वो समाज भी उसके लिए उतना ही जिम्मेदार होता है। हम और आप भी उसके लिए उतने ही जिम्मेदार होते हैं। सिर्फ सरकार उसके लिए जिम्मेदार नहीं होती है। सरकार जिम्मेदार है, सिर्फ सरकार उसके लिए जिम्मेदार नहीं है। बहुत सारी चीजें हैं कहने के लिए। खैर, अंत में मैं सिर्फ आप सभी से ये कहना चाहूंगा कि मिलकर प्रार्थना कीजिए, उस बहन की आत्मा को शांति मिले। और आसपास अगर कोई भी गलत चीज होती देखें या होते देखें तो उसके खिलाफ आवाज उठाइए, जितना हो सके उसे रोकने की कोशिश कीजिए और खुद कोशिश कीजिए कि गलत ना करें, क्योंकि खुद में बदलाव से ही आगे बदलाव आएगा, वरना दूसरे को कोई कभी नहीं बदल सकता। हमेशा याद रखिएगा।